Welcome प्यारे छात्रों, physics के प्रश्न बैंक का चैप्टर नंबर के चार के सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस करेंगे। कंप्लीट सभी प्रश्नों का सॉल्यूशन आज की इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड देखिए, पहला क्वेश्चन है, एक गतिमान आवेश उत्पन्न करता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है। उसका देखिए यहाँ पर दूसरे क्वेश्चन में पूछा गया है, निर्वात में स्थित दो समांतर चालकों में एक ही दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, तब उनके मध्य लगने वाले बल की प्रकृति होगी। तो फ्रेंड इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है, आकर्षण बल कार्य करता है। यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा, प्रश्न बैंक में से सत्तर परसेंट सिलेबस है आपके फाइनल पेपर में और प्री बोर्ड परीक्षा में फंसेगा, तो प्रश्न बैंक का सॉल्यूशन आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। इससे पहले हम तीन चैप्टर के सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा चुके हैं, जिनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर जाकर के आप वीडियो देख सकते हो। एक एक करके सभी चैप्टर के सॉल्यूशन हम रोजाना अपडेट कर देते हैं इस चैनल पर। तीसरा क्वेश्चन है, एक आवेशित कण समचुंबकीय क्षेत्रों में इसके समांतर प्रवेश करता है तो कण का पथ कैसा होता है? तो कण का पथ सरल रेखीय होता है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। चौथा प्रश्न है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही लूप पर बल आघूर्ण का सूत्र होता है, वो ऑप्शन नंबर सेकंड सही है, एम इंटू बी। फ्रेंड पांचवा क्वेश्चन है, किसी चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही लूप पर बल आघूर्ण अधिकतम होता है जब कि क्षेत्र और लूप का तल समांतर हो। इसका भी ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। इसके बाद देखिए, इसमें पांच रिक्त स्थान की पूर्ति पूछी गई है, तो जिनमें पहला क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो इसको हम लॉरेंज बल कहते हैं। तो इसमें क्या लिखा जाएगा? लॉरेंज। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, लॉरेंज बल का सूत्र है, तो F बराबर होता है Q B V sine theta. इस तरीके से लिखना पड़ेगा, Q V V sine theta, ये लॉरेंज बल का फॉर्मूला होता है। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है, यहां पर आपको अनंत लिखना पड़ेगा। आदर्श अमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है, अमीटर यहां पर कितना लिखना पड़ेगा? शून्य लिखना पड़ेगा। किसी पदार्थ की चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकन अर्जित करने की सामर्थ्य को चुंबकशीलता कहते हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड, यहां पर सही जोड़ी आपको मिलानी है। तो जो चुंबकीय क्षेत्र है, पहला वाला आपको सेकंड से मिल जाएगा टेस्ला, दूसरा वाला जो चुंबकीय आघूर्ण है एम्पियर मीटर स्क्वायर, इससे मिल जाएगा। चुंबकशीलता वाला फर्स्ट से मिल जाएगा टेस्ला मीटर प्रति एम्पियर, और ऐठन नियतांक जो बच गया इस चौथे वाले से मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको ये सही जोड़ियां मिलानी है। इसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पर दो दो अंक के टोटल बारह क्वेश्चन पूछे गए हैं, इनके सॉल्यूशन के बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हो, थोड़ा सा नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन था उसका सॉल्यूशन ये रहा आपके सामने। आप इसका फटाफट से स्क्रीनशॉट ले सकते हो और क्वेश्चन को याद कर सकते हो। दूसरा क्वेश्चन जो पूछा गया था, बायो सेवर्ट का नियम आपको लिखना था, तो यहां पर देखिए बायो सेवर्ट का नियम लिख करके उसका फॉर्मूला भी लिख दिया गया है। तो जब भी आपको बायो सेवर्ट का नियम पूछा जाए तो ये फॉर्मूले को आपको हंड्रेड परसेंट लिखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन दो नंबर का है। एक नंबर आपको डेफिनेशन पर मिलेगा, एक नंबर इस फॉर्मूले पर मिलेगा। फॉर्मूले को और उसके मात्रा को जरूर लिख देना।
उसके बाद देखिए तीसरा क्वेश्चन जो पूछा गया था एम्पियर का परिपथी नियम, तो ये भी आपके सामने लिखा हुआ है एम्पियर का परिपथी नियम। तो फ्रेंड इसमें क्या है ना, सभी दो दो नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आपको ज्यादा लॉन्ग लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ डेरिवेशन और उसका फॉर्मूला लिखने की ही जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन था देखिए, किसी धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर लगने वाले बल का सूत्र एवं दिशा लिखिए। तो ये फॉर्मूला एफ बराबर I B L sine theta. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में जो फॉर्मूला पूछा गया था, जो पांचवा क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन ये वाला था, लंबे धारावाही चालक तार के समीप चुंबकीय क्षेत्र के लिए सूत्र लिखिए। तो उसके लिए फ्रेंड ये वाला फॉर्मूला आपको लिखना पड़ेगा, delta B equal to mu naught upon four pi I delta L sine theta upon R square newton प्रति एम्पियर मीटर। इसके बाद फ्रेंड जो छठवां क्वेश्चन था उसमें भी एक फॉर्मूला पूछा गया था, तो वो फॉर्मूला भी यहां पर हमने नोट कर दिया है आपके लिए। तो इसमें आपको लिखना पड़ेगा B equal to mu naught N I upon two R newton प्रति एम्पियर मीटर। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था वोल्ट मीटर और अमीटर में क्या अंतर होता है, तो आपके सामने आ चुका है। इसकी सहायता से विद्युत परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य विभवांतर ज्ञात करते हैं और इसमें वैद्युत धारा का मापन करते हैं। वोल्ट मीटर में कुंडली के साथ श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध लगा तार लगा रहता है और इसके साथ समांतर क्रम में कम प्रतिरोध का तार लगा रहता है। एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है और एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है। तो ये इनमें अंतर हो गया। इसके बाद देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन था, धारामापी में लोहे की क्रोड क्यों लगाई जाती है, उसका क्या कारण है, यानी इसका क्या लाभ है। तो इससे क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बढ़ जाती है तथा बल रेखाएं ध्रुव खंडों के बीच केंद्रीय बिंदु की ओर चली जाती हैं। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए नौवें क्वेश्चन का जो फॉर्मूला पूछा गया था वो है delta B equal to mu naught upon four pi I delta L sine theta upon R square. ये वाला इसका आंसर हो जाएगा, न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर, ये इसका मात्रक हो जाएगा। तो मात्रक अगर पूछा गया तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर। इसके बाद देखिए दसवें क्वेश्चन को छात्र को स्वयं हल करें, सिंपल क्वेश्चन है। ग्यारहवां क्वेश्चन है शंट किसे कहते हैं, तो शंट को भी यहाँ पर पूरे तरीके से ब्रीफ कर दिया गया है। देखिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो फटाफट से। यानी धारा मापी के समांतर क्रम में जोड़े जाने वाले अल्प प्रतिरोध को शंट कहते हैं। अगर आपको इसका सिद्धांत भी याद कर लेना, सिद्धांत भी वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहां पर ये शंट का सिद्धांत खत्म हो जाता है यहां तक। इसके बाद जो लास्ट क्वेश्चन था, चुंबकीय बल रेखाओं के गुण लिखने हैं आपको। तो ये रेखाएं बंद वक्र के रूप में होती हैं और ये एक अकेले चुंबकीय ध्रुव से नहीं खींची जा सकती। तो फ्रेंड हमने चैप्टर चार के कंप्लीट सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस कर लिया। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर का सॉल्यूशन भी आपको रोजाना मिलता रहेगा और आपको किस सब्जेक्ट के सॉल्यूशन चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना।